दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel AMU class के TGT PGT कला टेस्ट सीरीज महामैराथन संडे नाइट के आज के इस वीडियो में। तो चलिए फटाफट जुड़िए, दूसरे को शेयर करके जोड़िए और लाइक के साथ, कमेंट के साथ अपने उत्तर की शुरुआत करिए। वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहते हुए और देखिए आज का संडे मैराथन टेस्ट कैसा है आपका। तो पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं, आगाज करते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है, कोलकाता की विरासत किस आधुनिक कलाकार की चित्रित श्रृंखला है? ध्यान से देखिएगा, कोलकाता की विरासत, ठीक है, ये चित्र श्रृंखला का नाम है और इसे किस आधुनिक कलाकार ने चित्रित किया? नलिनी मलानी ने, नीलिमा शेख ने, रथिन मित्रा या परितोष सेन। तो शुरुआत हो चुका है आपके पहले प्रश्न का आज के संडे मैराथन का, जो कि डेली रात आठ बजे चलता है। ये जो हमारे सब्सक्राइबर नए जुड़ रहे हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन ये अपडेट है, ठीक है। तो पहले प्रश्न के उत्तर की शुरुआत कर देते हैं। पहले प्रश्न का उत्तर होगा आपका मित्रों सी, रथिन मित्रा का बनाया चित्र श्रृंखला है ये कोलकाता की विरासत। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि मुर्गे की लड़ाई, ध्यान से देखिएगा, मुर्गे की लड़ाई ये जो चित्र है इसमें से किस आधुनिक कलाकार का बनाया है? रथिन मित्रा का, गोपाल घोष, प्रतीक्षा अपूर्व या पीटी रेड्डी। आपने पढ़ा होगा मुर्गे की लड़ाई के के हैबर साहब ने भी बनाया है, लेकिन यहाँ जो ऑप्शन है इसमें से एक आधुनिक कलाकार हैं जिन्होंने उसी टाइटल के नाम पे बनाया है मुर्गे की लड़ाई। अगर आपको याद होगा तो बहुत पहले वीडियो में मैंने एक बार पढ़ाया था आपको कि एक पाश्चात्य कलाकार भी हैं जिन्होंने मुर्गे की लड़ाई बनाई है, और आधुनिक कलाकार एक के के हैबर भी हैं, और प्रेजेंट टाइम के इस ऑप्शन के अनुसार एक कलाकार जो हैं उनका नाम क्या है मित्रों? तो उनका नाम है रथिन मित्रा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन का क्या कह रहा है कि राजस्थानी लघु चित्रण किस प्रकार के रंग का प्रयोग हुआ है? राजस्थानी लघु चित्रण में जो रंग प्रयोग किया गया है वो किस टाइप का है, ठीक है। तेल रंग इस्तेमाल किया गया है उसमें, या पेस्टल रंग, जल रंग या टेम्परा रंग। तो राजस्थान की जो लघु चित्रण है उसमें इस्तेमाल किया गया कौन से रंग के प्रकार का, इसमें से तीसरा प्रश्न हमारा कह रहा है और इसका सही जवाब है टेम्परा रंग का।
चौथे प्रश्न पे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार कह रहा है आज के संडे मैराथन के इस वीडियो का, निम्नलिखित में से बीकानेर शैली की विशेषता है। ध्यान से देखिएगा, शैली है बीकानेर शैली और उसकी खासियत, उसकी विशेषता क्या है इसमें से? ताड़पट पर चित्रण करना उसकी खासियत थी बीकानेर शैली की, ऊंट की खाल पर चित्रण करना बीकानेर शैली की खासियत थी, या दोनों ही खासियत बीकानेर शैली की रही, या इनमें से कोई नहीं। तो अच्छे प्रश्नों को कोशिश किया गया है आज भी आपको तक पहुंचाने का, और वो कितना अच्छा होता है यह आपके लाइक, आपके प्यारे कमेंट्स, रिस्पांस के द्वारा पता चल जाते हैं। तो चौथे प्रश्न का जो सही जवाब है मित्रों वो हो जाएगा आपका बी, ऊंट की खाल पर चित्रण बीकानेर शैली की विशेषता रही। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और पांचवें प्रश्न की जिक्र करते हैं। तो प्रश्न संख्या पांच कह रहा है, नागौर शैली के चित्रकार मानव की मानव की किस अवस्था को कुशलतापूर्वक चित्रित किया है? यानी नागौर शैली के, नागौर जो शैली है उस शैली के जो चित्रकार हैं उन्होंने मानव को यानी इंसानों को जो है, इंसान की जो अवस्थाएं हैं उसमें से कौन सी अवस्था को काफ़ी कुशलता से चित्रित किया है। तो आपको पता ही है कि इंसान जो है बाल्यावस्था बचपन से लेके और उम्र के आखिरी पड़ाव तक जाता है, तो इसमें से बाल्यावस्था को उन्होंने चित्रित किया, युवा अवस्था को मानव के, किशोरावस्था को, या फिर वृद्धावस्था को। नागौर शैली के जो चित्रकार थे मानव की कौन सी अवस्था को कुशलतापूर्वक उन्होंने चित्रित किया है इसमें से? तो यह हमारा पांचवा प्रश्न है और इसका सही जवाब है मित्रों डी, वृद्धावस्था को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छह कह रहा है हमारा स्क्रीन का, कौन सी शैली में छोटी नौका लाल रंग से चित्रित की गई? छोटी नौका और वो भी लाल रंग से उसको चित्रित किया गया, जयपुर शैली में या फिर उदयपुर शैली में, किशनगढ़ शैली में या बूंदी शैली में। ठीक है, प्रश्न संख्या छह कह रहा है कि कौन सी शैली में छोटी नौका लाल रंग में चित्रित की गई? तो मित्रों वो की गई आपकी किशनगढ़ शैली में। कौन सी शैली में चित्रित की गई है मित्रों? किशनगढ़ शैली में चित्रित की गई है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है सातवां, प्रश्न कह रहा है कि विख्यात चित्र श्रृंखला दार्शनिक और प्रेमी, दार्शनिक और प्रेमी ये चित्र श्रृंखला का नाम है, किस आधुनिक कलाकार की बनाई है ये पूछा जा रहा है। एफ एन सुजा ने इसे बनाया है या एम एफ हुसैन साहब ने, अकबर पद्मसी जी ने या के जी सुब्रमण्यम साहब ने। ठीक है, तो विख्यात चित्र श्रृंखला है और चित्र श्रृंखला का नाम है दार्शनिक और प्रेमी। तो चलिए, टॉप तीस प्रश्नों की श्रृंखला है संडे मैराथन की आज के रात आठ बजे की इस वीडियो में, और देखते हैं क्या होता है आज का आपका परफॉर्मेंस। सातवें प्रश्न का सही जवाब है मित्रों ए, एफ एन सुजा का बनाया है ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, प्रश्न संख्या आठ कह रहा है राजस्थान के कोटा शैली में सर्वाधिक जो चित्र बने हैं वो किस तरह से बने हैं। यानी कोटा शैली जो है राजस्थान का, उसमें सबसे अधिक जो चित्र बने हैं वो कौन से विषय से संबंधित रहे? त्योहारों से संबंधित रहे या महिलाओं से संबंधित रहे, जनजीवन से संबंधित रहे या शिकार से। ठीक है, आठवें प्रश्न पे हैं रात आठ बजे के संडे मैराथन में। तो कोटा शैली में सर्वाधिक जो चित्र हमें देखने को मिले हैं या मिलते हैं मित्रों, वो शिकार से संबंधित रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नौ नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या नौ क्या कह रहा है, किशनगढ़ शैली में राधा और कृष्ण की आकृतियां हैं। राधा और कृष्ण का जो कैरेक्टर रहा किस शैली में? किशनगढ़ शैली में। तो वो जो राधा कृष्ण के चित्रों का जो कैरेक्टर रहा राधा कृष्ण का, वो जो आकृतियां थी उसमें कोणयुक्त थी, चक्राकार थी, तीक्ष्ण कटावार थी, कटादार या कोमलयुक्त। ठीक है, शैली किशनगढ़, कैरेक्टर राधा और कृष्ण का चित्रण, आकृतियां कैसी थी ये पूछा जा रहा है। तो मित्रों तीक्ष्ण कटावार जो तीक्ष्ण कटावदार राधा कृष्ण की जो आकृतियां रही किशनगढ़ शैली में वो थी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका दस नंबर, रागिनी भैरवी। ठीक है, रागिनी भैरवी इनमें से किस शैली का आरंभिक चित्र है? ध्यान दीजिएगा, आरंभिक यानी शुरुआती बात कर रहा है, आरंभिक कॉमन हमारा जो पॉइंट है वो है आरंभिक। रागिनी भैरवी इनमें से कौन सी शैली का आरंभिक चित्र है? चंबा शैली का, बूंदी शैली, कोटा शैली या किशनगढ़ शैली।
तो आप हैं इस समय जुड़े हुए संडे मैराथन में तीस प्रश्नों के साथ, और दसवें प्रश्न पे हम हैं जिसका सही जवाब है मित्रों बूंदी शैली का। कौन सी शैली का? बूंदी शैली का आरंभिक चित्र है रागिनी भैरवी। ठीक है, आइए बढ़ते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह पे। ग्यारहवें प्रश्न को देखिए क्या कहना चाहता है। ग्यारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि गांधी जी की दांडी यात्रा मूर्ति शिल्प के रचनाकार हैं। ध्यान दीजिएगा, गांधी जी की दांडी यात्रा इस मूर्ति शिल्प के रचनाकार कौन है। अब हमको जो जानना है वो ये है कि हमसे मूर्ति शिल्प पूछा है, ना कि चित्र पूछा है, ना कि लीनोकट माध्यम में पूछा है। ये हमको ध्यान देना है कि हमसे मूर्ति पूछा है, ना कि चित्र पूछा है। डीपी राय चौधरी ने बनाया या सरवरी राय चौधरी ने, नंदलाल बोस ने या धनराज भगत ने। तो गांधी जी की दांडी यात्रा जो है वो आपकी डीपी राय चौधरी की बनाई मूर्ति शिल्प है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बारह पे इस समय मौजूद हैं हम। बारहवें प्रश्न का कहना है, जोगीमारा गुफा में एक युगल नृत्य करते हुए चित्रित किया गया है। मतलब जोगीमारा की गुफा में एक आपको चित्र मिलेगा जिसमें एक युगल जो है वो नृत्य करते हुए चित्रित किया गया है। तो ये पूछ रहा है हमारा प्रश्न, ये कहना चाहता है सीधी भाषा में कि जो एक युगल नृत्य करते हुए चित्रित किया गया है वो युगल कौन से फूल पे इस तरह के नृत्य कर रहे हैं जो चित्रित किया गया है। कमल के फूल पे उन युगलों को चित्रित किया गया है नृत्य करते हुए, या गुलाब के फूल पे, लाल लिली के फूल पे, या सफेद लिली के फूल पे। प्रश्न आपका पढ़ा हुआ है, बस इसको जो है घुमा दिया गया है, किसी को कुछ और कर दिया गया है मूवमेंट में उसके, बस इतना ही किया गया है। अब आपके सेंस ऑफ ह्यूमन की बात है कि हम क्या कहना चाहता है हमारा प्रश्न। तो बारहवां प्रश्न जो है इसका सही जवाब है मित्रों, लाल लिली के फूल पे एक युगल नृत्य करते हुए चित्रित किया गया है। कौन सी गुफा में? जोगीमारा के गुफा में। गुफा को भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए छः बारह हो गया प्रश्न, ये तेरहवें पे आते हैं। तो तेरहवां प्रश्न हमारा जो है आपके स्क्रीन पे है और कह रहा है, प्रश्न का कहना है मित्रों, हुमायूं और उनके वंशज नामक चित्र किस चित्रकार का है? चित्र का नाम है हुमायूं और उनके वंशज, और इस चित्र को रचने वाले चित्रकार कौन है? बसावन, बिहजाद, आकारीजा या मीर सैयद अली। ठीक है, तो लगभग सभी टॉपिकों से मैं आपको इस प्रश्न में प्रश्न को मुहैया करा रहा हूं आज के संडे वीडियो में। तो तेरहवें प्रश्न पे हम लोग हैं इस समय, और प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा डी, मीर सैयद अली का बनाया चित्र है। ठीक है, किसका है? मीर सैयद अली का बनाया चित्र है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है कि रूपप्रद कला के मूलाधार नामक पुस्तक के रचयिता हैं। ठीक है, रूपप्रद कला के मूल आधार, ये पुस्तक का टाइटल नाम है और इसके रचयिता कौन है? ठीक है, एस के शर्मा है या आर ए अग्रवाल, दोनों ही या इनमें से कोई नहीं। रूपप्रद कला के मूलाधार, तो इस पुस्तक के रचयिता जो है मित्रों वो आपके ये दोनों हैं, यानी कि एस के शर्मा और आर के अग्रवाल, दोनों की एक साथ योगदान रहा इसमें। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए आपके स्क्रीन का कह रहा है पंद्रह number, portrait of a painter एक डॉक्यूमेंट्री है जो आधारित है। ठीक है, पोर्ट्रेट ऑफ ए पेंटर एक डॉक्यूमेंट्री है और वो आधारित है यामिनी रंजन राय पर, अमृता शेरगिल पर, एम एफ हुसैन पर या तैयब मेहता पे। यानी ये जो पोर्ट्रेट ऑफ ए पेंटर है, जो डॉक्यूमेंट्री बनी हुई है, इसमें से किस आधुनिक कलाकार के जीवन पे आधारित है? प्रश्न का कहने का सीधा सीधा मतलब यही है। बस आपको थोड़ा सा कम में इसको दिया गया है ताकि आपको पकड़ने में जो है थोड़ा सा अपना सेंस रखे बस। तो पंद्रहवें प्रश्न का जो कहना है इसका सही जवाब है ए, यामिनी रंजन राय के जीवन पर आधारित। सोलह नंबर प्रश्न देखिए, विख्यात पुस्तक पृथ्वीराज रासो में खजुराहो के नाम का उल्लेख मिलता है। मतलब प्रश्न क्या कहना चाहता है इस, इस भाव को आपको समझना है, क्योंकि एग्जामिनर इस तरह के भी प्रश्न पूछे गए हैं कि आपको अपना भाव भी पकड़ना है। तो विख्यात पुस्तक पृथ्वीराज रासो, यानी पुस्तक का जो नाम है वो पृथ्वीराज रासो है, चंद्रबरदाई के द्वारा लिखी ये पुस्तक है, इसके लेखक चंद्रबरदाई हैं।
तो इस पृथ्वीराज रासो में पूछना चाहता है हमारा प्रश्न कि जो खजुराहो शब्द है, जो इस समय खजुराहो की बात हम लोग करते हैं, वो खजुराहो जो है किस नाम से उल्लेख है उस किताब में, यानी उसका कोई एक और नाम है खजुराहो का, ठीक है। तो क्या खजुराहो को हम लोग उस पुस्तक में खजूरगिरी के नाम से उल्लेख में मिलता है, या फिर खजूराबाद के नाम से, खजूर नगर के नाम से, या खजूरपुरा के नाम से? किस नाम से पृथ्वीराज रासो बुक में चंद्रबरदाई की लिखी खजुराहो का नाम इनमें से क्या मिलता है, ये पूछ रहा है। तो ये सोलहवां प्रश्न है हमारा और इसका सही जवाब है मित्रों डी, खजूरपुरा। किस नाम का उल्लेख है उसमें? खजूर, खजुराहो का खजूरपुरा के नाम से। सत्रह नंबर प्रश्न पे आइए। प्रश्न संख्या सत्रह देखिए क्या कह रहा है। दाढ़ी रहित युवा चेहरे चित्रित ना कर पाना किस मुगल चित्रकार की कमियां थी इसमें से? दाढ़ी रहित युवा, यानी दाढ़ी रहित, दाढ़ी के साथ एक युवा चेहरा चित्रित ना कर पाना, मतलब उस तरह के चित्र ये चित्रित नहीं कर पाता था चित्रकार, और वो एक मुगल चित्रकार था, यानी कोई भी बादशाह जो भी रहा हो उसके दौर का एक मुगल चित्रकार था। उसके अंदर ये एक खामियां थी, एक कमियां थी जो वो नहीं कर पाता था। तो क्या वो अबुल हसन थे जो इस तरह की कमियां थी उनके अंदर? बेहजाद की, मीर सैयद की, यानी मीर सैयद अली पूरा नाम, और या बसावन की। तो कौन है वो मुगल चित्रकार जिसके अंदर ये खामियां थीं कि वो दाढ़ी रहित चेहरे चित्रित नहीं कर पाता था? ठीक है, तो मित्रों वो था बेहजाद, और ये बात बाबर ने अपनी पुस्तक में खुद ही लिखी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ध्यान से देखिएगा। इस त, ये प्रश्न है, इस पे जरूर फोकस हम आप लोग कर रखिएगा, क्योंकि ये प्रश्न जो है कई बार आपको कंफ्यूजन में डाल देगा, इसलिए विकल्प से ही डिपेंड करता है ये। जैसे कि प्रश्न कह रहा है सांथाल परिवार, ठीक है, सांथाली परिवार यहां लिखा है, ध्यान से देखिएगा, सांथाल के बजाय सांथाली परिवार लिखा है। सांथाली परिवार किस महिला कलाकार की रचना है? हमने तो मान लीजिए यहाँ एक ऑप्शन डाल दिया है महिला, लेकिन अगर वो महिला ना डालता, सिर्फ डालता सांथाली परिवार किस आधुनिक कलाकार की रचना है, तो हमें विकल्प पे फोकस रखना है, क्योंकि सांथाल संबंधित टाइटल नंदलाल बोस के भी हैं, यामिनी रंजन राय साहब के भी हैं, इसमें भी एक महिला कलाकार के हैं, तो ये चीजें आपको कॉमन ध्यान देना होगा। ठीक है, तो इसमें वो महिला कलाकार हैं जिन्होंने ये संथाली परिवार नामक चित्र की रचना की है, तो क्या उनका नाम चित्रनिभा चौधरी है, नलिनी मलानी, चित्रा वैद या नीलिमा शेख?
ठीक है, तो यह है आपका 18 नंबर प्रश्न आज के संडे मैराथन के इस वीडियो में, जो कि टेस्ट श्रृंखला आप इस समय फेस कर रहे हैं यूट्यूब पे। तो मित्रों, इसका सही जवाब जो है वो हो जाएगा ए, चित्रा निभा चौधरी का बनाया। अगले प्रश्न के पेज पे चलते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है आपका 19 नंबर, कन्हाई कुन्हीरामन द्वारा निर्मित मजदूर का हाथ शिल्प का माध्यम है। प्रेजेंट टाइम में सक्रिय हैं कन्हाई कुन्हीरमन, और कन्हाई कुन्हीरमन मूर्ति चित्रकारी भी की है उन्होंने, लेकिन मूर्तिकारी भी अच्छे खासी मूर्तिकारी उन्होंने ज्यादा की है। ठीक है, मूर्तिकारी के फील्ड में उनका ज्यादा नाम है कन्हाई कुन्हीरामन का। पूछ रहा है कन्हाई कुन्हीरामन द्वारा निर्मित एक मूर्ति है जिसका नाम है मजदूर का हाथ, और इन्होंने इसे 2001 में बनाया था। किसमें? 2001 में इन्होंने इस मूर्ति शिल्प को बनाया था। पूछ रहा है इसका प्रश्न हमारा माध्यम क्या था उनका? लकड़ी माध्यम में उन्होंने इसको बनाया, या एल्यूमिनियम माध्यम में, पीतल माध्यम में, या कंक्रीट माध्यम में? कौन से माध्यम का इस्तेमाल किया कन्हाई कुन्हीरमन ने मजदूर का हाथ नामक शिल्प बनाने में? तो मित्रों, उन्होंने इसमें पीतल का इस्तेमाल किया था। किसका? पीतल का। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है, प्रश्न संख्या 20 है। धीरे धीरे अपने फाइनल सबमिट के करीब। 20 नंबर का कहना है कि भारत की मूल कला किस आधुनिक चित्रकार की रचित पुस्तक है? भारत की मूल कला, ठीक है, ये चित्रकार हैं किसमें से जिन्होंने रचना की है इस पुस्तक की। पुस्तक का नाम भारत की मूल कला। क्या कन्हाई कुन्हीरमन की लिखी यह पुस्तक है, अंजलि इला मेनन की लिखी पुस्तक है, रथिन मित्रा की, या सत्यपाल टी ए? ठीक है, अच्छे प्रश्न है संडे मैराथन के, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और बने रहिएगा ऐसे ही शुरू से अंत तक। अगर आपको इस तरह के अच्छे प्रश्न फेस करने हैं तो पढ़िए कहीं भी, लेकिन सब कुछ क्लियर करके रखिएगा, मिला मत दीजिएगा इधर उधर करके। तो बीसवें प्रश्न का सही जवाब है सत्यपाल टी ए। भारत की मूल कला नामक पुस्तक के रचयिता है सत्यपाल टी ए। ठीक है, इक्कीसवें प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या 21 क्या कह रहा है आपका? इक्कीसवां प्रश्न कह रहा है, राजा रवि वर्मा के जीवन पर आधारित अपूर्व उपहार, ध्यान दीजिएगा, अपूर्व उपहार, ये कॉमन पॉइंट हमारा, नाम का एक अध्याय किस बोर्ड के पाठ्यक्रम में शामिल है जो प्रेजेंट टाइम में बच्चों को पढ़ाया जाता है?
आधुनिक कलाकार में पाश्चात्य शैली में रंगने वाले, तेल माध्यम का इस्तेमाल करने वाले राजा रवि वर्मा, उनके जीवन पे फ़िल्में भी बनी हैं, लेकिन अपूर्व उपहार नाम का एक बुक में चैप्टर है, ठीक है, और उस चैप्टर को एक बोर्ड में पढ़ाया जाता है जो इनके जीवन पे आधारित है। तो क्या वो उत्तर प्रदेश के बोर्ड में पढ़ाया जाता है या महाराष्ट्र बोर्ड में, मध्य प्रदेश बोर्ड में या हिमाचल प्रदेश बोर्ड में? इक्कीसवां प्रश्न है और इसका सही जवाब है मित्रों बी, महाराष्ट्र बोर्ड के मराठी बुक है, उसमें जो है एक पाठ्यक्रम है अपूर्व उपहार, जो राजा रवि वर्मा के जीवन पर आधारित है और वहाँ के बच्चों को उसमें, उस चैप्टर में उसकी तालीम दी जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बाईसवें प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या बाईस देखिए क्या कह रहा है। कमेंट्स करते रहिएगा अपने उत्तरों का मेरे उत्तर से पहले, तभी आपको अपना टेस्ट सीरीज समझ में आएगा कि कितना सही किया आपने। बाईसवां प्रश्न कह रहा है, बंगाली बाबू की वेश्यावृत्ति किस शैली के चित्रों का विषय रहा? बंगाली बाबू की वेश्यावृत्ति, ठीक है, ये इनमें से एक शैली रहा चित्रों का विषय बनाया उन्होंने, मतलब इसके अलावा भी दो तीन विषय बनाए हैं, उन्हीं में से एक ये भी विषय रहा बंगाली बाबू की वेश्यावृत्ति, ठीक है। तो ये कौन से शैली का विषय रहा चित्रों के चित्रकारों का? तंजौर शैली का या कालीघाट शैली का, पटना शैली या बंगाल शैली के? तो आपके कमेंट्स आते रहने चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि आपने अपना टेस्ट सीरीज कितना बेस्ट किया है आज का संडे मैराथन रात के आठ बजे का, ठीक है। तो बाईसवें प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा आपका बी, कालीघाट शैली का। और भी विषय रहे हैं इसमें, उसी में से एक ये भी था, ठीक है। तेईसवें प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या तेईस कह रहा है, धार्मिक कथाओं और सामाजिक विषयों के अतिरिक्त हास्य और व्यंग संबंधित चित्र बने थे। धार्मिक विषयों और सामाजिक विषयों, धार्मिक कथाओं और सामाजिक विषयों, ये तो बने ही थे, इसके अलावा हास्य और व्यंग संबंधित भी चित्र वहां बने। तो पूछ रहा है कौन सा वो शैली रहा, कालीघाट में ऐसे बने या तंजौर में बना, मैसूर में बना या कंपनी में बना, ठीक है। ये सभी क्या कर रहे हैं, ये सभी शैली की बात की जा रही है। यहाँ शैली है, आशय से विकल्प को बस उस तरह से बनाया गया है आपके भाव के लिए थोड़ा सा, ठीक है। तो धार्मिक कथाएं रहीं और सामाजिक विषय रहे, इसके अलावा हास्य और व्यंग संबंधित चित्र बने।
तो वो शैली कौन थी? तो मित्रों वो थी कंपनी शैली। कौन सी शैली थी? कंपनी शैली। अगले प्रश्न पे बढ़िए, प्रश्न संख्या चौबीस। चौबीस नंबर प्रश्न कह रहा है, मकर मंजू किस कलाकार के जीवन पर आधारित एक फिल्म है? फिल्म का नाम है मकर मंजू और इसको फिल्माया गया है एक आधुनिक कलाकार चित्रकार के जीवन पर। तो क्या वो राजा रवि वर्मा हैं जिनके जीवन पर ये फिल्म बनी है, या फिर नंदलाल बोस हैं, शारदा चरण उकील हैं, या अवनींद्रनाथ टैगोर हैं? ठीक है, तो चलिए वीडियो को लाइक और शेयर के साथ आगे बढ़ाते रहिएगा। हम इस समय हैं 24 नंबर प्रश्न पे, 30 प्रश्नों की श्रृंखला है, काफ़ी करीब हैं आप अपने फाइनल सबमिट के। चौबीसवां प्रश्न जो हमारा कह रहा है इसका सही जवाब है ए, राजा रवि वर्मा। ठीक है, उन्हीं के जीवन पे ये बनी है। आगे बढ़ते हैं, 25 नंबर प्रश्न पे चलते हैं। 25वां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, नीलमणि दास और बलराम दास इनमें से किस शैली के चित्रकार थे? नीलमणि दास और बलराम दास, ठीक है, ये चित्रकार थे, लेकिन सवाल हमारा ये है किस शैली के जुड़े हुए चित्रकार थे ये? मुगल शैली के या फिर पहाड़ी शैली के, कालीघाट शैली के या तंजौर शैली के? ठीक है, पच्चीसवें प्रश्न पे है इस समय, और इस प्रश्न का जो हमारा सही जवाब आपके कमेंट्स मेरे उत्तर से पहले होने चाहिए, सी, कालीघाट शैली। नीलमणि दास और बलराम दास जो है वो कालीघाट शैली के चित्रकार थे। 26 नंबर प्रश्न देखिए, जो पाश्चात्य जो पाश्चात्य चित्रकारों की हूबहू नकल कर लेते थे उन्हें कहा जाता था। ध्यान दीजिएगा, पाश्चात्य चित्रकारों का हूबहू नकल, हूबहू मतलब उसी के जैसा, सेम, कोई उसमें अंतर नहीं। यहाँ हूबहू का मतलब ये हुआ बिल्कुल जिस तरह से चित्र था उस तरह से उतार देना अपने कैनवास पे, जिसका भी इस्तेमाल करते थे वो बनाने के लिए। तो ये खासियत इसमें से कहाँ के चित्रकारों की थी, ये पूछ रहा है हमारा प्रश्न। पहाड़ी चित्रकार ऐसा करते थे या राजस्थानी चित्रकार, कालीघाट चित्रकार या कंपनी के चित्रकार?
पाश्चात्य चित्रकारों की हूबहू नकल कर लेना इनमें से कौन से चित्रकारों की शैली की खासियत थी? तो मित्रों वो थी कंपनी शैली के चित्रकारों की खासियत, क्योंकि कंपनी शैली अंग्रेजों के अधीन में था और वहाँ पे ऐसे ही चित्र चित्रकार बनाया करते थे। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न कह रहा है हमारा 27 नंबर, स्कूटर पर आधुनिक परिवार किस आधुनिक कलाकार की बनाई मूर्ति शिल्प है? ध्यान से देखिएगा, स्कूटर पर आधुनिक परिवार ये मूर्ति है, ठीक है, क्या है ये? ये एक मूर्ति है जिसका टाइटल है स्कूटर पर आधुनिक परिवार। इसको बनाया किस आधुनिक कलाकार ने है? नंबूदरी ने, नंबूदरी की बनाई है ये। नंबूदरी मतलब उनका साठ नाम है, काफी लंबा नाम है उनका, ठीक है, तो उनको साठ में नंबूदरी कहा जाता है। कन्हाई कुन्ही रामन की बनाई है, राम सुतार की बनाई है या नित्यानंद महापात्रा की? स्कूटर पर आधुनिक परिवार किस आधुनिक कलाकार की बनाई मूर्ति शिल्प है? सत्ताईसवां प्रश्न, जिसका सही जवाब है ए, नंबूदरी की। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन का 28 नंबर, बनारस की सुबह। ध्यान से देखिएगा, तब उसके बाद उत्तर अपना दीजिएगा। बनारस की सुबह किस आधुनिक कलाकार के बनाए प्राथमिक चित्रों में से एक है? प्राथमिक मतलब पहला जो चित्र का शुरुआती दौर जब उस कलाकार का था, तो उनके प्राथमिक चित्रों में से एक चित्र ये भी है जिसका टाइटल है बनारस की सुबह। इसलिए मैंने ये बात लिखी हुई है, ध्यान से देखिएगा। बनारस की सुबह प्राथमिक चित्रों में से एक, ये कॉमन पॉइंट, ठीक है। किसकी बनाई? गुलाम मोहम्मद शेख ने बनाई या अब्दुल रहमान जुगताई साहब ने बनाई, राम कुमार वर्मा ने बनाई या एम एफ हुसैन ने बनाई? किसने बनाई बनारस की सुबह नामक चित्र, जो उनके प्राथमिक चित्रों में से एक हिस्सा यह भी है चित्र का? तो मित्रों वो हैं आपके अब्दुल रहमान जुगताई साहब। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए 29 नंबर प्रश्न पे चलिए, सेकंड लास्ट प्रश्न है आपका। प्रश्न कह रहा है शीर्षक लोह भारत महाभारत की विभिन्न घटनाओं पर आधारित एक श्रृंखला की है जिसके आधुनिक चित्रकार हैं। प्रश्न को समझिएगा, पहली बार पढ़ने के बाद समझ में नहीं आया होगा।
प्रश्न कहना चाहता है जो शीर्षक लोह भारत है, ठीक है, वो महाभारत की विभिन्न घटनाओं पर आधारित एक एक चित्र श्रृंखला है। यानी महाभारत की विभिन्न घटनाओं पर आधारित एक चित्र श्रृंखला है जिसका शीर्षक है लोह भारत। ठीक है, अब समझ में आ गया। और इसको किस आधुनिक कलाकार ने, चित्रकार ने इस श्रृंखला को रचा है, पूछ रहा है। एम एफ हुसैन ने या के जी सुब्रमण्यम ने, हिम चटर्जी ने या नंबूदरी ने। ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है, संडे मैराथन का सुपर प्रश्न आपके पास इस समय है। और उनतीसवें प्रश्न पे आप हैं जिसका सही जवाब है मित्रों डी, नंबूदरी की बनाई ये श्रृंखला है जिसका शीर्षक उन्होंने रखा है लोह भारत, जो कि महाभारत की अलग-अलग घटनाओं पे आधारित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और वीडियो का आखिरी प्रश्न ध्यान से देखिएगा, फाइनल सबमिट करते हुए उत्तर देके। बहुत शानदार प्रश्न है। कला पत्रिका या पत्रिका कह लीजिए मॉडर्न रिव्यू में छपे अब्दुल रहमान जुगताई के कुछ चित्र आधारित थे, इनमें से किस पर? अल्लामा इकबाल की शायरी पर या उमर खयाम की शायरी पर, मुगलों के विषयों पर या यह सभी। ठीक है, आखिरी प्रश्न कह रहा है मॉडर्न रिव्यू जो कला पत्रिका है उसमें छपा अब्दुल रहमान जुगताई के कुछ चित्र, तो जो चित्र अब्दुल रहमान जुगताई के मॉडर्न रिव्यू में कुछ कुछ सिर्फ कुछ छपे, वो कौन से विषयों पे आधारित थे? अल्लामा इकबाल के शायरी पे आधारित थे या उमर खयाम की शायरी पे, मुगल विषयों पे आधारित थे या इन सभी पे। ठीक है, तो यह आखिरी प्रश्न है। उम्मीद करता हूं मेरे उत्तर से पहले आपने फाइनल कर दिया होगा तीस में टोटल कितना। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब है मित्रों यह सभी, यानी कि अल्लामा इकबाल, उमर खयाम और मुगल विषय, इन तीनों पर आधारित थे उनके कुछ चित्र जो मॉडर्न रिव्यू पत्रिका में छपे थे। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो और उसमें पढ़े हुए अंत तक के प्रश्न आपको बेहद पसंद आए होंगे आज के संडे मैराथन में। तो मित्रों लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ा दीजिएगा और दीजिए इजाजत। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट टाइम कुछ और अच्छे प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट और शुभ रात्रि।